Welcome to academy. Ji student, आज हम बात करेंगे Step Index Fiber के ऊपर और Graded Index Fiber के ऊपर। आप चाहे टेलीकॉम के स्टूडेंट हो या टेलीकॉम की फील्ड में काम कर रहे हो, टेलीकॉम टेक्नीशियन हो या टेलीकॉम के लिए कोई जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, वहाँ पे इंटरव्यू के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आज हम कवर करेंगे Step Index Fiber क्या होता है, Graded Index Fiber क्या होता है, इन दोनों में फ़र्क क्या है, इन दोनों का वर्किंग का तरीक़ेकार क्या है, हमें क्यों ज़रूरत हुई Graded Index बनाने की जब हमारे पास Step Index Fiber मौजूद था। तो इन तमाम बातों के जवाब आज की वीडियो में मैं आपको काफ़ी डिटेल के साथ दूंगा। लेकिन भाई हमेशा की तरह इस वीडियो में भी मैं आपको एक बात बोलूँगा, देखो हम तरतीब के साथ चल रहे हैं। पहले वीडियो हमने बनाई थी Total Internal Reflection के ऊपर, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि फाइबर का बेसिक Working प्रिंसिपल क्या है, Total Internal Reflection, जहाँ पे मैंने आपको लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में बताया था, हाई डेंसिटी लो डेंसिटी सारी चीज़ें यहाँ पे हमने कवर की थी। Then second video हमने बनाई थी Optical Fiber के ऊपर, उसके वर्किंग के ऊपर कि लाइट किस तरह ट्रैवल करती है, सारी बात हमने यहाँ पे कवर कर ली थी। Then third video हमने बनाई थी आपके फाइबर के लॉसेस के ऊपर, फिर हमने फोर्थ वीडियो बनाई थी OTDR के ऊपर, फिफ्थ वीडियो बनाई थी हमने Dispersion Loss के ऊपर, सिक्स वीडियो हमने बनाई step and sorry single mode and multi mode fibre के ऊपर। तो आज सेवन्थ वीडियो में इसी सिलसिले के बना रहा हूँ, that is step index fibre और Graded Index Fiber. भाई तो आज की इस वीडियो को समझने के लिए स्टार्टिंग की कम अज़ कम ये दो वीडियोस लाजमी देख कर आना, वरना अपना टाइम वेस्ट करोगे। इन तमाम वीडियोस के लिंक जो है ना ये आज वाली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरी तरतीब के साथ। तो कोशिश तो करो सारी देख लेना, वरना ये पहली दो वीडियोस लाजमी देख कर आना, तब आपको फ़र्क पता चलेगा। कि अगर आपको पता ही नहीं है कि यार फाइबर का Working प्रिंसिपल है क्या और फाइबर काम कैसे करता है, तो फिर स्टेप इंडेक्स और Graded Index तो बहुत दूर की बात है आपके लिए। ओके जनाब, तो Total Internal Reflection सबसे पहली वीडियो थी जिसमें मैंने आपको पूरा Working प्रिंसिपल आपको फाइबर का समझाया था। तो उसका लिंक भी यहाँ पे पेयर हो जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है, देख लेना इसको एक दफ़ा। मैं आपको थोड़ा सा क्विक रिव्यू यहाँ पे दे रहा हूँ। देखो मैं आपको इसकी एग्जांपल ऐसे देखता हूँ, एक तालाब है बहुत बड़ा ना, झील या तालाब जो भी कह लो या स्विमिंग पूल समझ लो, अंदर एक बच्चा बैठा हुआ है और ये पानी यहाँ तक बैठा भरा हुआ है, और ये बच्चा जो है पानी के अंदर बैठा हुआ है, यहाँ से लेज़र लाइट है, यहाँ से रोशनी मार रहा है ऊपर। कभी भी लाइट की रे सीधी नहीं आएगी, थोड़ा सा टर्न होके जाएगी। ये कैसे पता चलेगा यार, क्या मतलब? देखो कभी भी स्विमिंग पूल के ऊपर जब आप यहाँ पे खड़े हुए होते हो ना, सही है, यहाँ पे आप खड़े हुए देख रहे हो, स्विमिंग पूल में सिक्का नज़र आता है आपको या कोई चीज़ पड़ी हुई नज़र आती है, आप डंडी लेके सीधा इसको मारो, कभी भी जाके डंडी सिक्के को आप टच नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि वो जहाँ वो नज़र आते हैं ना बेसिकली वो वहाँ पे नहीं होता, बल्कि थोड़ा सा अलग पोजीशन पे वो होता है, क्योंकि लाइट की रे आपको नज़र आती है कि वो इस जगह पे मौजूद है, जबकि वो थोड़ा सा आगे पीछे होता है। ये बातें हम रिफ्रैक्शन वाली वीडियो में डिटेल में कर चुके हैं, सही। तो बेसिकली लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन कहता क्या है? लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन ये कहता है कि भाई पहले लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन पढ़ेंगे, then total internal reflection पे बात करेंगे। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन ये कहता है कि जब भी कोई दो मीडियम हो, जिसमें वाटर है और एयर है, वाटर से लाइट एयर में इन हो रही है, तो वाटर की भी कोई ना कोई डेंसिटी और एयर की भी डेंसिटी है, लेकिन वाटर वाटर की डेंसिटी हाई है, क्या है, हाई है, और एयर की डेंसिटी क्या है, लो है। तो जब भी लाइट जो है हाई डेंसिटी वाले मीडियम से लो डेंसिटी वाले मीडियम के अंदर इन होती है तो सरफेस पे क्या तब्दीली आती है, बजाय इसके कि वो सीधी जाने के, देखो ना यहाँ से आई तो उसको सीधा सीधा जाना चाहिए था लाइट को, नहीं, थोड़ा सा ये परपेंडिकुलर लाइन से दूर हट जाती है, उसको यहाँ जाना चाहिए था लेकिन यहाँ नहीं, बल्कि थोड़ा सा बेंट हो गई away from the perpendicular, perpendicular थोड़ा दूर हो गई, सही है। तो इसका मतलब ये है कि यार अगर कोई बंदा लाइट का एंगल थोड़ा सा मज़ीद चेंज करे, यहाँ से मारे, तो बजाय इसके वो सीधे जाने के वो थोड़ा सा और इधर हो जाएगी। आ रही बात ज़हन में? अच्छा, यानी मज़ीद रिफ्रैक्ट हो गई, रिफ्रैक्शन कहते हैं इसे हम, क्या कहते हैं, रिफ्रैक्शन। अच्छा भाई, अब बंदा बोलता है मैंने थोड़ा सा और एंगल से लाइट मारूँ यहाँ से, बजाय इसके कि सीधी जाने के वो इस सरफेस के साथ साथ हो गई, यानी बिल्कुल सरफेस के साथ हो गई, जहाँ बाउंड्री जो है, जहाँ पे वाटर की डेंसिटी यहाँ तक है, इसका यहाँ से एयर की डेंसिटी स्टार्ट है, दोनों की बाउंड्री भी चली गई। अब ये कहलाता है क्रिटिकल एंगल। ये क्रिटिकल एंगल क्यों कहलाता है? वो इस वजह से कहलाता है, अब ये बंदा मज़ीद थोड़ा सा और एंगल के साथ लाइट मारेगा ना, तो बजाय इसके सीधी जाने के वो वापस अंदर वापस आ जाएगी। इसे हम कहते हैं Total Internal Reflection. सही, इस वीडियो के अंदर ये तमाम बातें हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो ये होता क्यों है? ये होता इस वजह से है कि जो डेंसिटी का फ़र्क है ना, हाई डेंसिटी से लो डेंसिटी में जा रहा है, तो ये लाइट का रूल है कि भाई हाई से लो में जाएगी तो परपेंडिकुलर थोड़ा सा दूर हटेगी। तो इस चीज़ को यूज़ करते हुए हम लाइट को जो है एक ही मीडियम के अंदर, जिस मीडियम से वो जनरेट हो रही थी उसी मीडियम के अंदर हम वापस को अंदर मोड़ देते हैं। सही है, तो ये रूल इस्तेमाल होता है फाइबर ऑप्टिक के अंदर। अब फाइबर ऑप्टिक में कैसे इस्तेमाल होता है वो फाइबर ऑप्टिक वाली वीडियो का लिंक हो सकता है यहाँ पे आ जाए अभी थोड़ी देर में, या नीचे भी आ जाए, तो वो देख लेना उसको, डिस्क्रिप्शन में देख लेना उसको। फिर हमने इसी रूल को इस्तेमाल करते हैं फाइबर ऑप्टिक की वर्किंग पे बात करी थी। हमने कहा था फाइबर ऑप्टिक के अंदर हम दो टाइप के फाइबर बनाते हैं, एक को हम कहते हैं Single Mode Fiber, एक को हम कहते हैं Multimode Fiber. अच्छा, Single mode fibre और Multimode Fiber के अंदर दोनों के अंदर कोर होता है सेंटर में, ये इसका कोर है और ये इसका कोर है, सही है, और दोनों के ऊपर ये क्लैड होता है, इसकी इसका क्लैड है और ये इसका क्लैड है। तो लेकिन फ़र्क कहाँ पे आ गया, देखो इसका कोर बहुत बारीक होता है, सही है, और इसका कोर का साइज़ बहुत बड़ा होता है। अच्छा, अब देखो जो कोर जो होता है ना, इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई रखी जाती है एज़ कंपेयर टू क्लैड। जिस हमने सेंटर में पानी की डेंसिटी, हमने ऊपर वाली एग्जांपल में हमने क्या पढ़ा था कि पानी की डेंसिटी हाई थी और एयर की डेंसिटी कम थी, तो यहाँ पे दोनों ग्लास मटेरियल से ही बनते हैं, लेकिन ये जो सेंटर में जो ग्लास मटेरियल इस्तेमाल होता है इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है एज़ कंपेयर टू आपके क्लैड के। यही चीज़ आपके Single Mode में और यही चीज़ मल्टी मोड में। तो यहाँ पे जब Single Mode की बात करते हैं, एक लाइट रे जब डाली जाती है तो वो इस एंगल से डाली जाती है कि वो इस तरह जाके टकराती है कि टक टकरा टकरा के सीधा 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 ट्रेवल करती हुई सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुंच जाती है। तो इसे हम कहते हैं Total Internal Reflection इसके अंदर हो रही है। क्यों हो रही है? ये जो डेंसिटी का डिफरेंस आ रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये कोर की डेंसिटी है और यहाँ से बकिया ये आपके पास क्लैड की डेंसिटी है। ये फाइबर ऑप्टिक की वर्किंग हमने कई बातें पढ़ ली थी। फिर हमने कहा था लास्ट वीडियो के अंदर हमने कहा था कि भाई एक Single Mode Fiber होता है, Multimode Fiber होता है। इन दोनों फ़र्क क्या होता है कि कोर का साइज़ का डिफरेंस होता है और कोर के साइज़ के डिफरेंस का फ़ायदा उठाते हुए मल्टी मोड के अंदर हम क्या करते हैं, एक वक्त में मल्टीपल लाइट रेज को ट्रैवल करवाते हैं। तो कोई एक लाइट रे को हम इस तरह मारते हैं वो यूँ टकराते हुए निकल रही है, एक लाइट रे को हम इस तरह मारते हैं वो टकरा के यूँ निकल रही है, एक लाइट रे को हम इस तरह मारते हैं कि यूँ टकराते हुए यूँ निकल रही है। तो हम Multimode Fiber के अंदर मल्टीपल लाइट रेज को ट्रैवल करवाते हैं एट द सेम टाइम, जबकि Single Mode के अंदर हम एक लाइट रे को एक वक्त में हम ट्रैवल करवाते हैं। सही, ये सारी बातें पूरी बेस हमने बना दी यहाँ तक। अब मसला आ गया। मसला क्या आया? मसला ये आया कि Single Mode Fiber तक की हद तक तो बात बहुत बेहतर है। क्यों? Single Mode Fiber के अंदर एक ही लाइट रे आप डालते हो ना, चलो सही है भाई, वही टकरा टकरा के एक सोर्स से डेस्टिनेशन पहुंच जाएगी। अब बीच में लॉसेस तो आएंगे, जाहिर सी बात है, कुछ ना कोई अटेन्यूएशन होगी, कोई मामला होंगे, तो भाई जो सिग्नल आपने यहाँ पे इस स्ट्रेंथ का भेजा था वहाँ पे थोड़ा कम स्ट्रेंथ का हो गया, लेकिन बहरहाल जो सिस्टम लगा हुआ उसको आइडेंटिफाई कर लेगा, कोई इतना बड़ा इशू नहीं आएगा। लेकिन Multimode Fiber में क्या होता है, इसको समझाने के लिए मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। एक बहुत बड़ा हाईवे है, सही है, यहाँ पे एक गाड़ी यहाँ से आप इन करवा रहे हो इस हाईवे के अंदर, एक गाड़ी आप यहाँ से इन करवा रहे हो, एक गाड़ी आप यहाँ से इन करवा रहे हो, एक गाड़ी आप यहाँ से इन करवा रहे हो। ये जो गाड़ी आप बोलते हो ना, सारी गाड़ियों को तो आप एक पाबंदी लगाते हो कि भाई सबकी स्पीड फाइव किलोमीटर पर आवर होगी, सही है, सही है भाई, सबने बोला अच्छा सबकी बराबर स्पीड है, इसका मतलब हम सारे एक साथ पहुँचेंगे। बोले नहीं, फिर आपने कंडीशन लगा दी, आपने कहा कि ये वाली जो गाड़ी है सीधी सीधी जाएगी और ये वाली गाड़ी जो है ना एक दफ़ा यहाँ टक्कर मारेगी, एक दफ़ा यहाँ टक्कर मारेगी, यूँ मारेगी, यूँ मारेगी, फिर जाएगी। और ये वाली गाड़ी जो है ना यहाँ टक्कर मारेगी, यहाँ टक्कर मारेगी, फिर पहुँचेगी। और ये वाली गाड़ी जो है ना यहाँ मारेगी, यहाँ मारेगी, यहाँ मारेगी, फिर पहुँचेगी। अब मुझे एक बात बताओ कि बाकी तीन गाड़ी वाले क्या इस ये एक गाड़ी वाला है जो स्ट्रेट है इसके साथ पहुँच सकते हैं? नहीं पहुँच सकते। ये सबसे ज़्यादा टक्करें मार रही थी, सबसे आखिर में पहुँचेगी। क्यों? इसका डिस्टेंस बड़ा होगी, एक दफ़ा यूँ जाएगी, फिर यूँ जाएगी, फिर यूँ जाएगी, फिर यूँ जाएगी, ये यहाँ तक ही खाली पहुँच पाएगी ना, तब तक तो ये अपना सारा डिस्टेंस कवर कर चुकी होगी। सही। तो इसी तरह Multimode Fiber के अंदर होता है, जब आप एक ही वक्त में मल्टीपल रेस ट्रांसमिट कर देते हो और सारी रेस को पता है कि यार ये एक मीडियम है जिसे हम कहते हैं कोर, हमने कोर में से ही जाना है क्योंकि हमें इस एंगल से फायर किया गया है कि हम लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन की वजह से हमारी वापस वापसी इसी मीडियम के अंदर होगी, तो Total Internal Reflection होगी, हमने अंदर ही टकरा टकरा के पहुंचना है। कुछ ज़्यादा टकराती हैं, कुछ कम टकराती हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो सारी रेज एक वक्त में गई थी, तो अगर सपोज़ कर लो अगर एक वक्त में नहीं गई, सपोज़ कर लीजिए पाँच बज के एक सेकंड पे गई है एक रे, दूसरी गई है पाँच बज के दो सेकंड पे गई है, तीसरी गई है पाँच बज के तीन सेकंड पे गई है, तो अगले एंड पे छः बज के एक सेकंड पे एक पहुँचनी चाहिए, दूसरी छः बज के दो सेकंड पे पहुँचनी चाहिए, तीसरी छः बज के तीन सेकंड पे पहुँचनी चाहिए, सही है। लेकिन क्या हो रहा है कि पाँच बज के एक सेकंड वाली चलो छः बजे एक सेकंड पहुँची क्योंकि सीधी सीधी गई, लेकिन पाँच बज के दो सेकंड वाली जो है ना ये छः बज के पाँच सेकंड में पहुँची। हो सकता है पाँच बज के तीन सेकंड वाली जो है छः बज के तीन सेकंड में पहुँची, यानी अभी आगे पीछे हो गए। जब आगे पीछे हो गए तो मिक्सिंग होनी शुरू हो गई इनके अंदर। मिक्सिंग होने का क्या नुकसान हुआ कि सारी रे आपस में मिक्सिंग हो गई। इसे हम कहते हैं इंटर सिंबल इंटरफेरेंस, यानी सिंबल जो है सिग्नल के सिंबल जो है आपस में एक दूसरे साथ मिक्स होने शुरू हो गए। इससे हमारे पास एरर रेट जनरेट होता है। एरर रेट क्यों जनरेट होता है? क्योंकि ज़ाहिर सी बात है अब सिस्टम जो है सिग्नल को आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा कि भाई उसको तो पता क्लियर होना चाहिए था सिग्नल सिस्टम को आज कि भाई कब रे आ रही है कब रे नहीं आ रही, क्योंकि जब रे आएगी तो हम उसको वन काउंट करेंगे, जब नहीं आएगी तो हम ज़ीरो काउंट करेंगे। अब लेकिन जो सिस्टम लगा वो बोला कि यहाँ पे भी रे मिल रही है, यहाँ पे भी मिल रही है, यहाँ पे भी मिल रही है, तो आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा, तो इसमें एरर के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इसका मतलब ये है Multimode Fiber के अंदर जो है इस टाइम डिफरेंस की वजह से क्या होता है कि इंटरसिंबल इंटरफेरेंस होती है, पल्स ब्रॉड हो जाती है, जिसकी वजह से जो है एरर रेट बढ़ जाता है। जब एरर रेट बढ़ जाता है तो इसका मतलब ये है कि हम Multimode Fiber को ज़्यादा लॉन्ग डिस्टेंस कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा लंबा हमारा फाइबर होगा उतनी ही ये ज़्यादा रेज आपस में एक दूसरे के साथ मिक्स होंगी और अदर एंड पे क्या होगा, पूरी सारी रेड कलर की पट्टी आ रही होगी, सिग्नल जो जो सिस्टम तो बिल्कुल ही आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा कहाँ पे वन है कहाँ पे ज़ीरो, मैंने पहचानना ही नहीं है। तो ये क्या आ जाएगा, इसे हम कहते हैं मॉडल डिस्पर्शन, और ये होती है Multimode Fiber के अंदर। और क्यों होती है? क्योंकि सब पूरा रास्ता एक ही है, कुछ को आपने लगा दिया कि भाई तुमने सबको तुम आपने पाबंद कर दिया एक ही स्पीड के साथ जाना है और एक ही रास्ते से जाना है, तो आगे ये गड़बड़ हो गई है। अब इसका हल क्या निकाला है? इसका हल ये निकाला है इन्होंने, उन्होंने कहा कि देखो हमने Multimode Fiber यूज़ करना है, अब Multimode Fiber हमने लाजमी यूज़ करना है। क्यों यूज़ करना है इसकी रीज़न मैं थोड़ी देर बाद आपको बताऊंगा। इसको हम ख़त्म नहीं कर सकते। जब अब सवाल तो ये आता है ना कि यार जब Multimode में ये मसला था तो हम उसको ख़त्म कर दें, हम Single Mode ही इस्तेमाल कर लें, लेकिन हमने Multimode ख़त्म नहीं किया, हमने उसको मज़ीद एक सोल्यूशन निकाला। क्यों ख़त्म नहीं किया इसका मैं थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखो इन्होंने सोल्यूशन क्या निकाला, उन्होंने कहा कि यार देखो एक गाड़ी जो है ना जिसने स्ट्रेट जाना है, हम बोलेंगे जब तुम तो स्ट्रेट जा रही हो तो तुम सीधा जाओ और तुमने फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड रखनी है। क्लियर होगी कहानी? लेकिन जिस गाड़ी को आपने ज़्यादा टकरें लगवानी है ज़्यादा टक्करें लगवानी है, इधर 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 इधर, इस एंगल से मारा कि ज़्यादा टक्करें लगेगी, उसको आप एक बात अलाउ करो, उसको बात एक अलाउ करो, बोलोगे कि यार देखो जब हम इस रोड के हम पार्टीशन बनाते हैं, एक पार्टीशन ये बन गया, एक पार्टीशन ये बन गया, यहाँ पे भी एक पार्टीशन ये बन गया, हम रोड के पार्टीशन कर रहे हैं, सही है। हमने कहा कि देखो तुम पार्टीशन ए के अंदर हो अभी, ये पार्टीशन बी है और पार्टीशन सी है, और ये पार्टीशन ए वन है, ये बी वन है और ये सी वन है। हमने इस गाड़ी को कहा कि जब तुम पार्टीशन ए वन के अंदर होगे ना तो ये भी पार्टीशन ए वन के नहीं वाली गाड़ी, तो तुम अपनी सिर्फ फाइव किलोमीटर ही रखोगे। लेकिन जैसे ही तुम पार्टीशन बी के अंदर जाओगे ना तो अपनी स्पीड बढ़ा देना, तुम फाइव पॉइंट टू रख लेना, और जब पार्टीशन थ्री में जाओगे ना तो अपनी स्पीड फाइव पॉइंट थ्री फोर कर लेना। अच्छा भाई, इसने स्पीड बढ़ाई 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 यहाँ तक पहुँचा। अब यहाँ पे फाइव यहाँ पे फाइव पॉइंट फोर स्पीड है, यहाँ पे फाइव पॉइंट थ्री है, यहाँ पे फाइव पॉइंट वही फाइव यहाँ पे इसके बराबर ही हो गई। लेकिन जब इधर जाएगा तो इधर दोबारा फाइव पॉइंट थ्री हो गई, इधर फाइव पॉइंट टू हो गई, इधर दोबारा फाइव पॉइंट थ्री हो गई, इधर फाइव पॉइंट फोर हो गई, सही है, दोबारा कम हुई, यहाँ पे कम। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसको आपने अलाउ कर दिया कि जब तुम साइडों पे जा रहे हो ना तो अपनी स्पीड बढ़ा देना। क्यों? ताकि तुम ये डिस्टेंस जल्दी कवर करके वापस आ जाओ। यहाँ पे जाओ तो ये डिस्टेंस तुम जल्दी कवर करके यहाँ पे आ जाओ, सही है। अच्छा, एक दूसरी गाड़ी है, उसको आपने यहाँ से फायर किया, उसको बोला देखो तुम बी वन के अंदर हो ना, तो बी वन के अंदर हमने अलाउ किया होगा तुम फाइव पॉइंट थ्री की स्पीड से जा सकते हो और तुमने यूँ ट्रैवल करना है, यूँ यूँ यूँ, सही है। अच्छा भाई, तुमने यहाँ फाइव पॉइंट थ्री की स्पीड से ट्रैवल किया इतना डिस्टेंस, तो यहाँ से लेके यहाँ तक देखो ए ए वन की हदूद आ गई है, तुमने फाइव पॉइंट टू की स्पीड से ट्रैवल कर दिया, सही है। फिर ये ये हदूद आ गई बी के, तुमने यहाँ दोबारा फाइव पॉइंट थ्री की स्पीड से, यानी तुम्हारे पास जो साइड वाला एरिया है ना वहाँ पे तुम अपनी स्पीड बढ़ा सकते हो, तो इस तरह तुम भी जल्दी जल्दी डिस्टेंस ट्रैवल करोगे। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि तकरीबन तकरीबन हमने इनको इस तरह एडजस्ट किया कि सारी गाड़ियाँ तकरीबन तकरीबन एक साथ ही अब पहुँचेंगी। आप बोलो कैसे पहुँचेंगी? देखो बीच वाली को तो आपने फिक्स स्पीड कर दी थी तो वो तो फिक्स पहुँचे अपने टाइम के ऊपर, लेकिन साइड वालियों को तो देर से पहुँचना चाहिए, लेकिन आपने उनको एक एडवांटेज दिया कि तुम्हें तुम्हें हम डिस्टेंस तो लंबा दे रहे हैं, लेकिन हम तुम्हें स्पीड बढ़ाना भी अलाउ कर रहे हैं, तो तुम्हारी स्पीड बढ़ेगी तो, तो जो तुम्हारा लंबा डिस्टेंस है उसको तुम जल्दी कवर कर जाओगे, तो इस तरह तुम आखिर में जल्दी पहुंच जाओगे। तो यही रूल हमने इस्तेमाल किया Graded Index Fiber के अंदर। हमने Graded Index Fiber में हमने ये कहा कि ये कोर जो है ना, कोर, उसको हमने क्या पढ़ा था, कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू क्लैड के, इसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है तो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू क्लैड के। ये क्लैड है, ये साइड क्लैड है।
तो हमने कोर के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के अंदर हमने ग्रेड बना दिए। हमने कहा कि कोर का जो सेंटर में डेंसिटी, कोर को हम इस तरह डिज़ाइन करेंगे कि ओवरऑल तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्लैड से ज़्यादा ही होगा, लेकिन कोर के अंदर भी जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के हम पार्टीशन बना देंगे। सेंटर में रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा होगा, साइड पे थोड़ा कम होगा, यहाँ पे और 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 कम होगा, और सेम पैटर्न यहाँ पे भी चलेगा। तो इससे अब फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा, जो लाइट रे जो सेंटर में जाएगी ना, उसको तो एक ही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिल रहा है, तो वो एक फिक्स स्पीड के साथ ट्रैवल करेगी। लेकिन जो लाइट रे साइड पे जाएगी ना, उसको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे कम मिल रहा है, यहाँ पे और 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 कम मिल रहा है, तो वो अपनी स्पीड बढ़ाती चलेगी, क्योंकि कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी कम डेंसिटी के अंदर उसकी स्पीड बढ़ ही जाएगी। सही है, यहाँ पे स्पीड बढ़ गई, बहुत तेज़ स्पीड है, तो यहाँ पे थोड़ी कम हुई, यहाँ पे थोड़ी कम हुई, यहाँ तो पता चला जितनी देर में ये यहाँ से लेके यहाँ पहुँची है ना, ये वाली गाड़ी या ये वाली लाइट यहाँ टकरा के यहाँ तक, यहाँ तक कि बराबर बराबर ये लोग पहुँच गए। तो ये बेसिक बेसिकली ये यूँ जा रही है, यूँ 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 जा रही है, लेकिन ये इसके साथ ही पहुँच रही है। तो ये फ़ायदा हमने उठाया Graded Index का। तो मॉडल डिस्पर्शन क्या था हमारे पास कि भाई modal dispersion is a type of signal distortion in optical fiber that occurs due to different light rays travelling at different speed. Light rays जो है डिफरेंट स्पीड से ट्रैवल कर रही थी Step Index Fiber के अंदर, क्योंकि Step Index Fiber के अंदर जो है ये एक ही स्टेप था, पूरा कोर एक स्टेप था, उसका क्लैड दूसरा स्टेप था। जबकि Graded Index Fiber के अंदर मल्टीपल स्टेप्स हैं, ग्रेडेड हैं, ग्रेड बनाए हुए हैं कि यहाँ पे ज़्यादा हाई डेंसिटी है, फिर कम है, फिर कम है, फिर कम है, फिर कम है। तो तो जो है क्या नाम है, Step Index Fiber के अंदर occurs due to different light rays travelling at different speed and taking different paths through a multiple multimode fiber. When light rays enter the fiber it follows curve path due to the refractive index gradient. यहाँ पे क्या होता है, जब लाइट इंटर होती है तो कर्व पाथ आहिस्ता यूँ मुड़ती ट्रैवल करती हुई एक जगह दूसरी जगह जाती है। Rays closer to the center where the refractive index is higher, जो क्लोज है सेंटर के अंदर जहाँ पर रिफ्रैक्टिव बहुत ज़्यादा हाई है, ट्रैवल स्लोअर, यहाँ पर स्लो ट्रैवल करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बहुत ज़्यादा हाई है, डेंसिटी हाई है। जबकि रेस फॉलोज शॉर्टर, और ये वाली रेस स्लो स्पीड ट्रैवल करते हैं लेकिन शॉर्टर पाथ है इनके पास, सही है। लेकिन जो rays closer to the edge, जो रेस एज के करीब जाती हैं उनको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या मिलता है, लो मिलता है, और ट्रैवल फास्टर, वो यहाँ पे ज़्यादा फास्ट ट्रैवल करती हैं। तो जो टाइम का जो डिफरेंस आ रहा था और जिसकी वजह से हमारा मॉडल डिस्पर्शन हो रहा था, सिग्नल आपस में मिक्स हो रहे थे, वो हमने Graded Index की मदद से हमने उसको कंट्रोल कर लिया। सही। अब हमें फ़ायदा क्या हुआ इससे? अब इससे हमें फ़ायदा ये होगा हमारे मॉडल डिस्पर्शन कम से कम हो गया, क्योंकि मॉडल डिस्पर्शन बेसिकली क्या था कि लाइट रेज जो है ना, जिस टाइम की तरतीब से इन हो रही थी उस तरतीब से नहीं पहुंच पा रही थी, मिक्स हो रही थी आगे। लेकिन हमने Graded Index के अंदर सबको एक ऑप्शन दे के उस चीज़ को हमने कवर कर लिया। अच्छा, अब जो Step index के अंदर जो Multimode Fiber था जिसमें आप मल्टीपल रेस ट्रैवल करवा रहे थे लेकिन एक ही Step index था, तो उसके अंदर क्या था, लो बैंडविड्थ का सिग्नल आप ट्रैवल करवा सकते हो, उसमें ज़्यादा हाई स्पीड नहीं दे सकते थे। क्यों? क्योंकि अगर आप ज़्यादा हाई स्पीड देते तो वहाँ पे तो इंटर सिंबल इंटरफेरेंस होती है Step index के अंदर, तो मिक्स हो जाएगा सारा का सारा। लेकिन Graded Index के अंदर इंटर सिंबल इंटरफेरेंस नहीं होती, सिग्नल मिक्स नहीं होता, तो वहाँ पे हाई बैंडविड्थ भी वहाँ पे अलाउ कर सकते हो। सही है, सिग्नल की क्वालिटी इंप्रूव हो गई। अच्छा, अब डेटा ट्रांसफ़र का रेट हाई हो गया और कॉस्ट इफ़ेक्टिव है। अच्छा, अब मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि यार हम क्या ज़रूरत है हम Multimode Fiber के अंदर या Graded Index के अंदर हम जाएं। हमारे पास जब Single Mode Fiber मौजूद है वो अच्छी खासी बैंडविड्थ देता है। वो आपको पता है Single Mode Fiber जो है Multimode Fiber से बहुत ज़्यादा अच्छी बैंडविड्थ देता है, उसके अंदर अटेनुएशन भी बहुत लो होती है। तो फिर हम उसी को क्यों इस्तेमाल नहीं करते, हम Multimode Fiber को ही क्यों इस्तेमाल करते हैं? उसकी रीज़न ये है भाई कि Multimode Fiber की स्प्लाइसिंग जो है as compare to single mode fibre आसान होती है, number one. Number two, multimode fibre की फैब्रिकेशन, उसको बनाना जो होता है, कंस्ट्र उसको तैयार करना जो होता है वो उसकी कॉस्ट कम आती है as compare to single mode fibre. अच्छा, Multimode Fiber के अंदर जो है सिस्टम के साथ सिंक्रोनाइजिंग करना आसान होता है क्योंकि उसका कोर का साइज़ बड़ा होता है, रेस को इन करना आसान होता है। जबकि Single Mode Fiber के अंदर बहुत प्रिसाइज अलाइनमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, वो बहुत मुश्किल काम होता है। तो इसी वजह से हम कोशिश ये करते हैं, चूँकि कॉस्ट भी हाई है Single Mode Fiber की, उसके अलाइनमेंट भी मुश्किल है, उसका जॉइंट लगाना भी थोड़ा मुश्किल काम है, तो हम शॉर्टर डिस्टेंस के अंदर हम वहाँ पे Multimode Fiber ही इस्तेमाल कर लेते हैं। तो Step index Fiber जो होता है हमारे पास दो से तीन किलोमीटर तक इस्तेमाल होता है, जबकि Graded Index के एक तो रेंज भी बढ़ जाती है, आठ दस किलोमीटर तक पहुंच जाता है, उसके थोड़ा सा डेटा रेट भी बढ़ जाता है। तो इसी वजह से हम जो हमारे डेटा सेंटर्स होते हैं या हमारे पास जो होता है इनसाइड अ बिल्डिंग हम कोई नेटवर्क इस्टेब्लिश कर रहे होते हैं, वहाँ पे हम कोशिश करते हैं वहाँ पे Multimode Fiber ही हम इस्तेमाल कर लें, कॉस्ट भी कम आएगी, उसको जॉइंटिंग भी आसान होती है, उसको हैंडलिंग भी इसका आसान काम होता है। होपफुली आपको Step index और Graded Index में फ़र्क समझ में आ गया होगा, इन सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर कोई बात समझ में नहीं आई तो आप वीडियो को रिपीट करके सुन लो। समटाइम ऐसा होता है कि यार कोई बातें समझ में नहीं आती ना, तो आप दोबारा सुनते हो तो आपकी बात क्लियर हो जाती है। Thank.